Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back friends, welcome back to another video lecture by Kami Microbiologist. और आज इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे post translational modification of protein. ठीक है, मतलब ये हुआ कि protein जब बन जाता है तो उसमें कौन-कौन से मॉडिफिकेशन होती है, चेंजेस आती है, protein में ऐसे कौन-कौन से चेंजेस आती है और ये चेंजेस protein के लिए आया ज़रूरी है या नहीं। ठीक है, तो ये तमाम तर चीज़ें आज इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे। इस टॉपिक के जो मेन कंटेंट है वो ये है कि introduction हम पढ़ेंगे कि पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन है क्या चीज़। पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन को शॉर्ट फॉर्म में हम PTM कहते हैं, यानी पोस्ट टी का मतलब ट्रांसलेशनल और एम का मतलब है modification. Importance of post translational modification, इसके अलावा इसके importance हम पढ़ेंगे और types of post translational modification और detection of post translational modification. हम ये पढ़ेंगे कि Post translational modification है क्या चीज़, पहली बात। दूसरी बात ये कि हम ये पढ़ेंगे कि Post translational modification के importance क्या है। तीसरी बात Post translational modification के Types कितने हैं और चौथा हम ये पढ़ेंगे कि Post translational modification के detection हम किस तरह कर सकते हैं। तो चलिए जी इसको शुरू करते हैं introduction से। अच्छा जी, introduction to post translation modification. The chemical modification of the protein during or after translation by covalent or enzymatic activity is called post translational modification of the protein. मतलब ये हुआ कि जब आप protein को, जब protein आपके पास ट्रांसलेशन के दौरान आपके पास protein बनता है, लेकिन जब protein ट्रांसलेशन के बाद आपके पास protein बन जाता है तो उस दौरान आप protein में या सेल जो है protein में क्या करते हैं, कोवेलेंटली या फिर यानी उसके बॉन्ड में या फिर उसकी या एंजाइम की मदद से protein में जो चेंजेस आती है उसको हम कहते हैं Post translational modification. ठीक है, दूसरा पॉइंट ये कहते हैं कि it can be occur on the amino acid side chain protein और सी, सी और एन टर्मिनस। कहने का मतलब है कि ये जो Post translational modification या जो चेंजेस होती है, या तो ये protein के सी टर्मिनस जिसको हम कार्बोक्सिलिक एंड कहते हैं, या फिर ये तो एन टर्मिनस जिसको हम जहाँ पर अमाइनो ग्रुप होता है, ठीक है, या तो चेंजेस वहाँ पर होगा अमाइनो ग्रुप पर या फिर चेंजेस कार्बोक्सिलिक एंड पर होगा। ठीक है, तो ये तीसरा पॉइंट ये कहते हैं in human it will increase the diversity and accuracy of the protein. अब ये ह्यूमन में अगर Post translational modification होता है तो ये जो है ह्यूमन के protein की डाइवर्सिटी, मतलब इसके चेंजेस या इसकी जो खसूसियात होते हैं, स्ट्रक्चर होते हैं, वो चेंज करता है। जब कभी Post translational modification human में इसमें चेंजेस हो, हो जाए तो इसकी वजह से protein एक्यूरेट यानी करेक्ट और एग्जैक्ट protein आपके पास हो जाता है। ठीक है, तो protein आसान तरीके से आपके पास एक फंक्शन भी करता है और आसान तरीके से ये काम करता है। नेक्स्ट, अब Post translational modification को समझने से पहले हमें चाहिए कि अमीनो एसिड को देख ले, ठीक है। अमीनो एसिड आप लोगों को पता है कि इसमें एक आपके पास ये कार्बन ग्रुप होता है, कार्बन के इस साइड पर आपके पास ये जो है कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, ये देखो सी डबल ओ, ठीक है, और ये एच, तो ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप बन। इसके इस साइड पर आपके पास अमाइनो ग्रुप होता है यानी N H three amino group, और इसके इस साइड पर आपके पास अल्काइल ग्रुप होता है। तो ये तीनों मिलकर एक अमाइनो एसिड बनाते हैं, ठीक है। आप इस साइड पर भी अमाइनो एसिड का देख सकते हैं, तो ये भी आपके पास एक अमाइनो एसिड का चेन है यानी स्ट्रक्चर है। देखो यहाँ पर एच होता है ऊपर साइड पर, यहाँ पर आपके पास अल्काइल ग्रुप यानी साइड चेन होता है, इस साइड पर आपके पास क्या हो सकता है, आ, अब ये आर जो साइड चेन है अगर इसमें चेंजेस आती है, मिसाल के C H two, C H four, C H six, C H seven, जब यहाँ पर कोई ऐसा आ, मतलब साइड चेन आ जाता है तो इस वजह से अमाइनो एसिड के नाम भी चेंज होते हैं, जैसे कि लाइसिन, ग्लूटम, ग्लूटामिक एसिड, इस तरह प्रोलीन वगैरह, ठीक है। तो ये जो नाम होते हैं ये आर, आर जो एरिया होते हैं वहाँ पर चेंजेस आ जाती है। इसके लिए इसमें अमाइनो ग्रुप और ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ठीक है। तो ये अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर, अब ये एक अमाइनो एसिड, फिर इसके साथ दूसरा अमाइनो एसिड, फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, इसी तरह अमाइनो एसिड का एक लंबा सा चेन बनता है। और ये एक अमाइनो एसिड जो दूसरे अमाइनो एसिड के साथ कनेक्ट होता है तो वो भी एक पॉलीपेप्ट, एक पेप्टाइड बॉन्ड के जरिए ये कनेक्ट होता है। इसलिए इस protein जब ये मुकम्मल एक लंबा सा पॉलीपेप्टाइड चेन बन जाता है तो ये protein कहलाता है, ठीक है। अब इसके Types के हवाले से हम पढ़ते हैं कि हमारे पास Post translational modification के कितने Types हैं। पहला ये कि Phosphorylation, इसमें हम पढ़ेंगे Acetylation पढ़ेंगे, Hydroxylation, Methylation, Glycocylation, Lipidation, ubiquitination. अच्छा, ये जो यूबिक्विटिनेशन या protein डिग्रेडेशन या प्रोटियोलाइसिस जो है, इंशाल्लाह इसको मैं व्हाइट बोर्ड पर तफसील से एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, क्योंकि इसको तफसील से एक्सप्लेन करना नहायत ज़रूरी है। फिर Deamidation हम पढ़ेंगे, Sulfation, Carboxylation, Biotinylation, Nitrosylation, protein splicing, और ये जो दो है protein splicing और protein folding, इसको भी मैं इंशाल्लाह व्हाइट बोर्ड पर तफसील से एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। अच्छा जी, बाकी जितने भी मैं आ, ये जितने भी Types है इसको अभी हम वन बाय वन एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है Phosphorylation या phosphoregulation। अब Phosphorylation और phosphoregulation है क्या चीज़? Addition of one or more phosphate group to protein. जब एक या एक से ज़्यादा फास्फेट ग्रुप आपके पास protein के साथ कनेक्ट होते हैं तो ज़ाहिर बात है उसको हम कहते हैं Phosphorylation से, क्योंकि फास्फो का मतलब है फास्फेट, रिलेशन का मतलब है एडिशन, ठीक है। इसको हम phosphoregulation इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके दौरान आपके पास फास्फेट ग्रुप एक्टिवेट हो जाते हैं और वो फिर बाइंड हो जाते हैं protein के साथ। अब अब Phosphorylation का मेन रोल क्या है? Help to regulate biological activity of the protein. Protein के अंदर जितनी भी बायोलॉजिकल एक्टिविटी है, बायोलॉजिकल एक्टिविटी मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए protein जिस मकसद के लिए इस्तेमाल होते हैं तो वो protein उस मकसद के लिए आपके पास protein में मॉडिफिकेशन हो जाती है। Phosphorylation protein में होना एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास होता है कि in animal cell serine, tyrosine and threonine are amino acid that are subjected to phosphorylation. आप एनिमल सेल में जो है एनिमल सेल में जब protein बनते हैं तो एनिमल सेल के protein में आपके पास फास्फोराइलेशन होता है, ठीक है। और एनिमल सेल के protein में कौन से अमीनो एसिड, चूंकि हमें तो ये पता है कि protein अमीनो एसिड से बना होता है, तो फिर हम कौन से अमीनो एसिड पर आपके पास फास्फोराइलेशन के चांसेस हो सकती है? तो एनिमल सेल में जो फास्फोराइलेशन की चांस होती है वो आपके पास सीरीन में होती है, टायरोसिन और थ्रेओनिन में होती है, ठीक है। इसके अलावा play a key role in cell growth, cell cycle growth, यानी जो सेल साइकिल होता है, इंशाल्लाह इसको मैं अगले वीडियो में काफ़ी तफसील से बयान करूँ कि सेल साइकिल है क्या चीज़। सेल साइकिल आपके पास एक ऐसा स्टेज है जिसमें आपके पास सेल्स बनते हैं, सेल की डिवीजन होती है, सेल की ग्रोथ होती है, ठीक है। तो अगर फास्फोराइलेशन होगा तो सेल ग्रोथ आपके पास सही तरीके से मेंटेन होगा। इसके अलावा अपोप्टोसिस यानी प्रोग्राम सेल डेथ, जब सेल ज़्यादा हो जाती है हद से ज़्यादा तो कभी कभार ये सेल डेथ हो जाती है यानी ख़त्म हो जाती है, जो एक जो एक नॉर्मल प्रोसेस है। तो ये भी किसकी वजह से होती है? फास्फोराइलेशन ऑन protein इसकी वजह से होती है। इसके अलावा सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे, फिर नेक्स्ट ये कहते हैं कि ये सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे में भी एक अहम रोल अदा करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि सेल के अंदर जब फिजिकल या केमिकल चेंजेस आती है और ये फिजिकल केमिकल चेंजेस सेल के अंदर जाते हैं या कोई केमिकल वगैरह सेल के अंदर जाते हैं तो वो एक सीरीज से गुजर कर एक सेल में जाते हैं। तो ये भी किसकी वजह से, जब सीरीज से गुजरने का मतलब है कि ये केमिकल सबसे पहले चेक होता है, आया ये केमिकल सेल के लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं, तो ये भी किस किसके ज़रिए होते हैं, यही जब फास्फोराइलेशन हो तो उसके ज़रिए ये आपके पास मेंटेन होता है, ठीक है। अब फास्फोराइलेशन आपके पास ये डायग्राम है, ठीक है। अगर आप ये देख ले तो ये आपके पास protein का स्ट्रक्चर है, ये देखिए ये आपके पास साइड चेन है और ये आपके पास मिसाल के तौर पर सीरीन हो सकता है, थ्रेओनिन हो सकता है या टायरोसिन, कोई भी या अमाइनो एसिड हो सकता है, ठीक है। अब इसका ये ओ एच वाला एरिया है और यहाँ पर आपके पास एक एंजाइम आएगा जिसको हम protein काइनेस कहेंगे, क्योंकि जब फास्फोराइलेशन होती है तो हमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है और एनर्जी हमें ये एटीपी देता है, ठीक है। और इसके लिए जो एंजाइम की ज़रूरत होती है उसको हम कहते हैं protein फास्फेटेज। तो protein फास्फेटेज वो क्या करते हैं, वो फास्फेट ग्रुप को ऐड करते हैं। इस दौरान एटीपी एनर्जी इस्तेमाल होती है जो कि एडीपी में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसी तरह ये अगला डायग्राम जब आप देख ले, जब फास्फोराइलेशन हो जाती है तो ये फास्फेट ग्रुप अटैच हो गया, ठीक है। तो फिर इस दौरान हम इसको कहेंगे फास्फोराइलेटेड protein. नेक्स्ट, अब नेक्स्ट हमारे पास है Acetylation. अब Acetylation क्या है? The addition of acetyl group to nitrogen और usually at the end terminus of the protein. जब कभी एसिटाइल ग्रुप ऐड होता है, एसिटाइल का जो स्ट्रक्चर है वो अब आगे डायग्राम में हम देखेंगे। एसिटाइल ग्रुप जब ऐड होता है protein के एंड टर्मिनल्स, यानी जहां पर अमाइनो एसिड होता है वहां पर आपके पास जब एसिटाइल ग्रुप ऐड होता है तो उसको हम कहते हैं Acetylation. Acetylation का मेन रोल क्या है? Regulates transcriptional factors. Transcriptional factor हमने ट्रांसक्रिप्शन ऑफ मैसेंजर आरएनए में हमने पढ़ा था कि ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर है क्या चीज़, उसके importance तमाम तरह हमने पढ़े थे। तो ये ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर को रेगुलेट करता है। इसके अलावा इफेक्टर प्रोटीन्स, जो protein इफेक्ट्स करते हैं एक बॉडी पर, उसको ये एक्टिवेट करते हैं। मॉलिक्यूलर चैपरॉन्स जो कि protein फोल्डिंग में एक अहम रोल अदा करते हैं। इसके अलावा साइटोस्केलेटन protein जो कि आपके पास सेल में जो ये फाइबर्स और ये जो फिलामेंट्स वगैरह होते हैं उसमें भी ये एक अहम रोल अदा करते हैं एसिटाइलेशन, ठीक है। फिर मिथ्योनिन अमाइनोपेप्टाइडेस एक ऐसा एंजाइम होता है जो कि एसिटाइलेशन में हेल्प करता है, यानी एन टर्मिनल्स पर एसिटाइलेशन में आपके पास मिथ्योनिन अमाइनोपेप्टाइडेस एक अहम रोल अदा करता है। अब ये इसका डायग्राम है, ठीक है। अगर आप ये देख ले, ये आपके पास पॉलीपेप्टाइड चेन है, ठीक है। अब ये जो एरिया है ये वाला, ये इसका एन टर्मिनस यानी एन टर्मिनस अमाइनो ग्रुप वाला एरिया है। अब इसके साथ एसिटाइल कोएंजाइम आएगा इसके मौजूदगी में, और फिर आपके पास एसिटाइल ट्रांसफरेज एंजाइम, इन दोनों के मौजूदगी में आपके पास ये जो एरिया ये रेड कलर का, ये आपके पास क्या कहलाएगा, ये आपके पास एसिटाइल ग्रुप के एडिशन कहलाएगा, जिसको हम एसिटाइलेशन कहेंगे, ठीक है। अब ये आप देख सकते हैं, अब इसका जो नाम है आपके पास क्या है, N terminal acetylated polypeptide chain, अब इसको हम कहेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है हाइड्रोक्सिलेशन। अब हाइड्रोक्सिलेशन क्या है? The biological process in which the hydroxyl group is added to protein amino acid in which CH group is converted into COH group. जब कभी आप हाइड्रोक्सिलेशन, जैसे कि नाम से जाहिर है, जब एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप आपके पास protein में आकर बाइंड हो जाता है या protein के साथ ऐड हो जाता है, जिसकी वजह से जो सी एच ओ एच में और इसके अलावा the amino acid is called hydroxylated amino acid. देखो अमाइनो एसिड का जो सी एच एरिया होता है वहां पर क्या होता है, आकर हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड हो जाता है, जिसकी वजह से सी ओ एच बन जाता है, और उस अमाइनो एसिड को फिर हम कहेंगे हाइड्रोक्सिलेटेड अमाइनो एसिड, और जिसकी वजह से which involve in the regulation of some important factors called transcription factor, जो कि बाद में ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर के रेगुलेशन में एक अहम रोल अदा करता है, तो इसको हम कहते हैं हाइड्रोक्सिलेशन, ठीक है। हाइड्रोक्सिलेशन क्या करता है? हाइड्रोक्सिलेशन जब होती है तो हाइड्रोक्सिलेशन अमाइनो एसिड कौन से अमाइनो एसिड में होती है? तो हाइड्रोक्सिलेशन आपके पास प्रोलीन और लाइसिन में होती है, ठीक है। अब यह हाइड्रोक्सिलेशन का डायग्राम आप देख लें, तो ये मिसाल के तौर पर ये आपके पास प्रोलीन है, ये नीचे जो है आपके पास लाइसिन है, ठीक है। हाइड्रोक्सिलेस एक एंजाइम होता है जो क्या हाइड्रोक्सिल ग्रुप को ऐड करता है, ठीक है। ये हाइड्रोक्सिलेस एंजाइम आएगा, तो ये जो एरिया है आप देख सकते हैं, ये देखो हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड हो गया। यहाँ पर आप देख से देख सकते हैं लाइसिन, यहाँ पर भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड हो गया। जब हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रोलीन के साथ ऐड हो जाए तो उसको हम हाइड्रोक्सी प्रोलीन कहेंगे, और जब लाइसिन के साथ ऐड हो जाए तो उसको हम हाइड्रोक्सी लाइसिन कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट हमारे पास है मिथाइलेशन। मिथाइलेशन जैसे कि नाम से जाहिर है, जब मिथाइल ग्रुप protein के साथ ऐड होता है तो उसका हम मिथाइलेशन कहेंगे। अब यहाँ पर कहते हैं कि the addition of methyl group to carbon, जब कार्बन के साथ एक मिथाइल ग्रुप के एडिशन होना and then transfer from one car from carbon to nitrogen और ऑक्सीजन, और जब वही मिथाइल ग्रुप जैसे ही कार्बन के साथ ऐड हो जाए फिर मिथाइल ट्रांसफरेज उसको ट्रांसफर करता है नाइट्रोजन से ऑक्सीजन, ठीक है, कार्बन से नाइट्रोजन या ऑक्सीजन के साथ उसको ट्रांसफ़र करता है अमीनो एसिड के protein के अमीनो एसिड के साइड चेन के, मतलब जो अमीनो एसिड का साइड चेन होता है उसमें, और किसके ज़रिए? मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम के ज़रिए या फिर आपके पास एस एडिनोसिन मिथ्योनिन के ज़रिए, ठीक है, इसको हम मिथाइलेशन कहेंगे। एस एडिनोसिन मिथाइलेस या मिथ्योनिन या SAM usually add methyl group, ये मिथाइल ग्रुप को ऐड करता है लेकिन किसके साथ? लाइसिन और एर्जिनिन, इन दो अमीनो एसिड पर ये ऐड करता है। अगर मिथाइलेशन होती है तो इससे क्या हेल्प होती है protein को? ये हाइड्रोफोबिसिटी ऑफ the protein, यानी protein के हाइड्रोफोबिक एक्टिविटी, या हाइड्रोफोबिक एक्टिविटी का मतलब ये हुआ कि जो नॉन लविंग, यानी जो protein का जो स्पेसिफिक एरिया जो कि नॉन पोलर होता है उसको ये इंक्रीज़ कर लेता है, ठीक है। और जब ये इंक्रीज़ हो जाती है तो इसकी वजह से क्या होती है, इसकी वजह से आपके पास अमीनो एसिड पर एक नेगेटिव चार्ज आ जाता है। जब अमीनो एसिड पर एक नेगेटिव चार्ज आता है तो आ जाता है तो कार्बोक्सिलिक एसिड जो है आसानी के साथ अमीनो एसिड में यानी मजबूती के साथ वो बाइंड होता है। कार्बोक्सिलिक एसिड अमीनो एसिड के साथ बाइंड होना एक नहायत ज़रूरी चीज़ होती है। तो ये किसकी वजह से इतना स्ट्रांगली बाइंड होता है? यही मिथाइलेशन की वजह से आपके पास स्ट्रांगली बाइंड होता है। अब आपके पास मिथाइलेशन अगर हम देख ले तो ये आपके पास लाइसिन है, ठीक है, ये सारे आप देख सकते हैं लाइसिन। अब जब एक अमाइनो यानी मिथाइल ग्रुप ऐड होता है लाइसिन के साथ अमाइनो ग्रुप पर, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं मोनोमिथाइल लाइसिन। जब दो ऐड हो जाए, ये आपके आपके पास दो है तो इसको हम कहते हैं डाई मिथाइल लाइसिन। जब तीन ऐड हो जाए तो उसको हम कहते हैं ट्राई मिथाइल लाइसिन। जब चार टेट्रा, जब पांच पेंटा, जब छः हेक्सा, तो इसी तरह ये होता रहता है, ठीक है। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास है ग्लाइकोसाइलेशन। अब ग्लाइकोसाइलेशन क्या है? The addition of carbohydrates molecule. जब कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल जैसे कि ग्लूकोज मॉलिक्यूल आपके पास protein के साथ ऐड होता है तो उसको हम ग्लाइकोसाइलेशन कहते हैं। जैसे कि आपके पास सेक्राइड हो गया, ये जब आपके पास protein में ऐड होता है तो इसकी वजह से आपके पास protein का स्ट्रक्चर जो है वो ग्लाइकोप्रोटीन में कन्वर्ट हो जाते हैं, इसको हम कहते हैं ग्लाइकोसाइलेशन। नेक्स्ट ये कहते हैं कि the protein in the cell membrane and secreted from the cell having carbohydrate chain attached to amide nitrogen asparagines और hydroxyl group of the serine. कहने का मतलब यह है कि जो protein सेल मेम्ब्रेन के अंदर होता है और वो protein and secreted from the cell, और वो protein जो कि सेल से निकलता है उसमें असल में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट्स कौन से protein में पाए जाते हैं? कार्बोहाइड्रेट्स या ग्लाइकोसाइलेशन आपके पास वो protein जो जिससे सेल मेम्ब्रेन बना होता है और वो protein जो कि सेल से आउटसाइड होते हैं वो उसमें कार्बोहाइड्रेट्स आपके पास होते हैं, यानी उसमें ग्लाइकोसाइलेशन होता है, ठीक है। और ग्लाइकोसाइलेशन ज़्यादातर अमीनो एसिड कौन से अमीनो एसिड में पाए जाते हैं? एस्परजीन्स में पाया जाता है, ठीक है, या एस्परजीन्स के जो हाइड्रोक्सल एरिया होते हैं वहाँ पर, या सीरीन। अब नेक्स्ट ये कहते हैं कि हमारे पास टू Types of glycosylation होते हैं। एक को हम कहते हैं एन एसिड एन ग्लाइकोसाइलेशन जो कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पाया जाता है, एंड ओ ग्लाइकोसाइलेशन जो कि गोल्जी कॉम्प्लेक्स में पाया जाता है। It effect on the protein folding. अगर ग्लाइकोसाइलेशन होगा protein में तो इसकी वजह से आपके पास protein फोल्ड आसानी से हो जाएगा। इसके अलावा कन्फर्मेशन, protein में स्ट्रक्चर, protein का स्ट्रक्चर यानी सेकेंडरी टर्शियरी स्ट्रक्चर में आसानी से ये चेंज हो जाएगा, या protein डिस्ट्रीब्यूशन आसानी से होगा, protein की मजबूती यानी स्टेबिलिटी आसानी से होगी, और protein की एक्टिविटी बड़ी जल्दी यानी तेज़ी से होगी, ठीक है। अब ये आपके पास यानी ग्लाइकोसाइलेशन का डायग्राम है, ठीक है। ये आपके पास अमीनो एसिड है जो कि एस्परजीन से, इस एस्परजीन के साथ ये आपके पास कोई भी कार्बोहाइड्रेट्स का ग्रुप है, ठीक है, या आप ग्लाइकोजन रख ले, ठीक है, और जब ये इसमें कन्वर्ट हो जाते हैं तो इसको हम कहते हैं N acetyl glucosamine linked asparagine, इसको हम कहते हैं। फिर नेक्स्ट आपके पास है लिपिडेशन। जैसे कि नाम से जाहिर है लिपिड मॉलिक्यूल का एडिशन होना किसके साथ, protein के साथ, ठीक है। The attachment और addition of lipid group fatty acid, जैसे कि फैटी एसिड वगैरह ये भी एक लिपिड का किस्म है, टू protein, protein के साथ, इसको हम कहते हैं लिपिडेशन। अब लिपिडेशन का मेन रोल क्या है? Help in cellular localization and targeting signal. अब ये सेल में आपके पास हार्मोन्स की एक्टिवेशन करता है और ये जो सेल में होता है एक टारगेट यानी सेल को एक ख़ास शक्ल में कन्वर्ट करता है जिसकी वजह से सेल टारगेट बन जाता है, ठीक है। तो ये भी लिपिडेशन की वजह से होती है। सेल टारगेट का मतलब ये हुआ कि सेल जो सेल इंपॉर्टेंट होता है फिर वो इसी तरह इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन ये किस तरह पता चलता है? इसी लिपिडेशन की वजह से होती है। Lipidation can be further sub divided into, lipidation आपके पास फिर दो में तकसीम है, एक को हम कहते हैं प्रीनिलेशन, दूसरे को हम कहते हैं एन मिर्स्टोलेशन, और तीसरे को हम कहते हैं पाल्मेटोलाइशन, ठीक है, इसके नेम है। अब ये आपके पास जो है लिपिडेशन का कुछ स्ट्रक्चर है। ये आपके पास मिसाल के तौर पर अर्जिनिन हो गया, यानी जो protein है, हम protein में जो अमीनो एसिड, और ये इसके साथ जो है ये ये लिपिड ग्रुप इसके साथ ऐड है। इसी तरह ये आपके पास दूसरा अर्जिनिन, और जब लिपिड ग्रुप इसके साथ ऐड हो जाते हैं तो ये देखो ये लिपिड का ग्रुप चेन आप देख सकते हैं। तो कुछ इसी तरह एडिशन होती है। नेक्स्ट आपके पास है डीएमिडेशन। अब डीएमिडेशन क्या है? Deamidation is the removal और कन्वर्जन ऑफ एस्परजीन। जब कभी एक अमाइनो एसिड निकलता है protein से तो इसको हम कहते हैं डीएमिडेशन। अब कौन सा अमाइनो एसिड, यहां पर उन्होंने लिखे एस्परजीन या ग्लूटामीन, ये जब आपके पास protein से निकलते हैं तो इसको हम कहते हैं डीएमिडेशन, ठीक है। एस्परजीन जो होता है वो आपके पास कन्वर्ट होता है एस्पर्टिक एसिड या आइसोएस्पर्टिक एसिड में, और ग्लूटामीन जो है वो कन्वर्ट होता है ग्लूटामिक एसिड या पायरोग्लूटामिक एसिड में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो ये जो कन्वर्जन होती है, ये मिसाल के तौर एस्परजीन का आइसो एस्पार्टिक एसिड में या ग्लूटामी, ग्लूटामिन का ग्लूटामिक एसिड में या पायरोग्लूटामिक एसिड में कन्वर्जन जो होती है, ये भी किसकी वजह से, जब डीएमिडेशन होती है, जब एक एस्परजीन निकलता है, ठीक है, तो इसकी वजह से आपके पास ये कन्वर्जन पॉसिबल होती है। अब ये मॉडिफिकेशन या ये जो कन्वर्जन है ये किसके लिए, यानी ये क्यों होता है या इसके importance क्या है। This modification can change protein structure, इसके वजह से protein का स्ट्रक्चर आसानी से आपके पास होता है, यानी protein सेकेंडरी, टर्शरी या क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में आसानी से तब्दील हो सकता है, या protein की स्टेबिलिटी यानी मजबूती कायम हो सकती है। इसके वजह अलावा protein आसानी से फंक्शन करता है। नेक्स्ट आपके पास अगर ये देख ले तो ये एस्परजीन है, ठीक है, ये अमाइनो एसिड। अब इसके साथ आपके पास क्या ऐड हुआ है, ये डीएमिडेशन, यहाँ पर एक अमाइनो ग्रुप निकल गया, ये देखो ये अमाइनो ग्रुप निकल गया, तो ये आपके पास सक्स, सक्सिनामाइड इंटरमीडिएट ये आपके पास बन गया, ठीक है। नेक्स्ट है सल्फेलेशन। अब सल्फेशन क्या है? सल्फेशन जैसे के नाम से जाहिर, जब सल्फेट ग्रुप का एडिशन होना protein के साथ सल्फेशन कहलाता है। मिसाल के तौर पर the addition of sulphate molecule for protein modification, protein modification की के लिए सल्फेट ग्रुप का ऐड होना। अगर एड टायरोसिन, टायरोसिन आप protein में जो टायरोसिन के अमीनो एसिड होता है वहां पर जब सल्फेट ग्रुप ऐड होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, सल्फेशन कहते हैं। और किसकी वजह से, एक एंजाइम की वजह से, जिसको हम कहते हैं टायरोसाइल protein sulpho transferase enzyme, इसकी वजह से ये सल्फेशन होती है, ठीक है। सल्फेशन जो है ये आपके पास बायोलॉजिकल प्रोसेस में एक अहम रोल अदा करता है, जैसे कि आपके पास डिटॉक्सिफिकेशन यानी टॉक्सिन आता है तो उसको डिटॉक्सिफिकेशन में कन्वर्ट करना, ये भी सल्फेशन की वजह से। हार्मोन के रेगुलेशन सल्फेशन की वजह से होती है। Molecular regulation, cell signalling, viral entry into the host, ये तमाम तर जो एक्टिविटी होती है ये तमाम तर बायोलॉजिकल एक्टिविटी है और ये किसकी वजह से होती है, सल्फेशन की वजह से होती है। अब सल्फेशन ये जो आपके पास है टायरोसिन का डायग्राम है, ठीक है, तो टायरोसिन ये जो है आपके पास ये एंजाइम है, ठीक है, तो इसके साथ इस एंजाइम की मौजूदगी की वजह से ये देखो आप देख सकते हैं सल्फेट ग्रुप ऐड हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास है कार्बोक्सिलेशन। कार्बोक्सिलेशन क्या है? The chemical reaction in which the addition of carboxylic group to protein, protein के साथ कार्बोक्सिलिक ग्रुप का एडिशन होना, और जब ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप ऐड हो जाता है protein के कौन से अमीनो एसिड के साथ, ग्लूटामिक या ग्लूटामेट अमीनो ग्लूटामिक एसिड के साथ जब ये कार्बोक्सिलिक एसिड ऐड हो जाता है और उसकी वजह से आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता है तो इसको हम कहते हैं कार्बोक्सिलेशन, ठीक है। और मिसाल यहाँ पर लिखा है कि treating with a substrate with a carbon dioxide, जब ये कार्बन डाइऑक्साइड के साथ ट्रीट होता है तो जब मिसाल के तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड आपके पास बन जाता है जब ये सबस्ट्रेट के साथ ट्रीट होता है, ठीक है, तो इसको हम कार्बोक्सिलेशन कहते हैं। ये रिएक्शन भी किसकी वजह से होती है, एक एंजाइम की वजह, ये रिएक्शन भी एक एंजाइम की वजह से होती है जिस और उस एंजाइम को हम कहते हैं राइबो राइबोलेस One five biphosphate carboxylase oxygenase, ये एक एंजाइम है, इस एंजाइम की मौजूदगी से होता है। ये आप देख सकते हैं कार्बोक्सिलेस का जो रिएक्शन है, ठीक है। ये एरिया आपके पास protein कहलाता है और ये जो ऊपर वाला एरिया ये आपके पास कार्बोक्सी कार्बोक्सिलेस के एडिशन है। तो ये आप देख सकते हैं, ये देखो ये जो एरिया है ये ये वाला, यहाँ पर कार्बन है और ये दो ऑक्सीजन मतलब सी ओ टू बन गए, ठीक है। ये आपके पास दो protein है, तो ये आपके पास ग्लूसीन और ये ग्लूटामिक एसिड में कन्वर्ट हो गए। नेक्स्ट आपके पास है बायोटिनिलेशन। बायोटिनिलेशन क्या है? बायोटिनिलेशन का मतलब यानी बायोटीन जो कि एक कोएंजाइम है उसका एडिशन होना protein के साथ बायोटिनिलेशन कहते हैं, ठीक है। Biotin is a coenzyme essential to all life form. तमाम तर लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बायोटीन बहुत नहायत ज़रूरी होती है। Most organism have only one enzyme for attachment of biotin. कुछ सेल में एक ही एंजाइम होता है। असल में बायोटीन के एडिशन के लिए काफ़ी एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन कुछ ऐसे सेल होते हैं जिसमें सिर्फ एक ही एंजाइम होता है बायोटिनिलेशन के लिए, ठीक है, protein के एडिशन के लिए। And the sequences of these protein and their substrate protein are strongly conserved throughout the nature. और जब कभी बायोटिनिलेशन होती है तो इसकी वजह से protein की स्टेबिलिटी मेंटेन होती है और protein का स्ट्रक्चर और ये सब कुछ मेंटेन होता है, ठीक है। तो ये आपके पास बायोटिनिलेशन कहलाता है। अब बायोटिनिलेशन का ये कुछ डायग्राम, ये आपके पास protein है तो protein का जो अमाइनो ग्रुप एरिया होता है वहाँ पर जब बायोटीन का ऐड होना उसको हम कहते हैं बायोटिनिलेशन, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। नीचे ये सी एस एच नहीं है, मतलब ये सी एच है, ठीक है, इसके साथ ये बायोटीन ऐड होगा तो ये देखो ये बन गया। नेक्स्ट आपके पास है नाइट्रोसाइलेशन। नाइट्रोसाइलेशन का मतलब है the addition of nitric oxide group. जब नाइट्रिक ऑक्साइड ग्रुप का ऐड होना protein के साथ, protein के अमाइनो एसिड के साथ, उसको हम कहते हैं नाइट्रोसाइलेशन, ठीक है। यहाँ पर nitric oxide play an important role in regulation of cardiovascular function. Heart का जो फंक्शन होता है जिसको हम कार्डियोवेस्कुलर फंक्शन कहते हैं, हार्ट के अंदर भी सर्कुलेशन होता है तो उसके लिए भी ख़ास किस्म के वेसल हार्ट के अंदर होते हैं, तो इस वेसल में ये जो सर्कुलेशन आसानी से होते हैं जिसको हम कार्डियोवेस्कुलर या कार्डियक सर्कुलेशन भी हम कहते हैं, ठीक है। तो ये किसकी वजह से पॉसिबल है? इसी नाइट्रोसाइलेशन की वजह से ये पॉसिबल है। आप नाइट्रोसाइलेशन का कुछ ये डायग्राम है, ये आपके पास protein हुआ और ये आपके पास नाइट्रिक ऑक्साइड ग्रुप हुआ, ये दोनों जब ऐड हो गए तो ये आपके पास बन गए, ठीक है। ये देखो नीचे आपके पास नाइट्रिक ऑक्साइड ग्रुप की एडिशन है। अब नेक्स्ट है detection ऑफ पीटीएम। ये तमाम तरते आपके पास क्या पीटीएम यानी Post translational modification के Types. नेक्स्ट हमारे पास है detection of PTM. PTM को हम किस तरह डिटेक्ट करते हैं, मतलब Post translational modification की detection हम किस तरह कर सकते हैं।
तो हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल और बायोलॉजिकल टेक्निक्स होते हैं जिसके ज़रिए हम क्या करते हैं, पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन के हम detection आसानी से कर सकते हैं। वो आपके पास मास स्पेक्ट्रोमीटर हो गया, आपके पास fluorescent staining of two dimensional gel हो गया, एमिनो सिस्टम एक्टिवेशन हो गया, वेस्टर्न और ईस्टर्न ब्लॉटिंग हो गया। इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो ये जो चार टेक्निक या जो पांच टेक्निक है जिसके ज़रिए हम पीटीएम करते हैं यानी पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन करते हैं, तो ये मैं तफसील से अलग अलग वीडियो लेक्चर में एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों को सिर्फ इतना जान लेना ज़रूरी है कि ये जो चार या पांच जो टेक्निक्स है, ख़ास किस्म के टेक्निक्स है जो कि protein में मॉडिफिकेशन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, चेक करते हैं कि protein में मॉडिफिकेशन कंप्लीटली हुई है या नहीं, तो इस टेक्निक की वजह से हमें पता चलता है। नेक्स्ट है पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन के importance, यानी पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन क्यों ज़रूरी होते हैं। तो ये तमाम तर लिविंग ऑर्गेनिजम्स के प्रोसेसिंग के लिए यानी प्रोग्रेस के लिए पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन इंपॉर्टेंट होती है। जैसे कि आपके पास the protein become mature and can be regulated protein function, protein के मैचुरेशन होना, protein का फंक्शन होना, ये भी पीटीएम की वजह से होती है। इसके अलावा due to glycosylation in PTM, मतलब पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन में ग्लाइकोसाइलेशन की वजह से it will play a key role in immuno regulation. आपकी इम्यूनिटी जो रेगुलेट होती है, एक्टिवेट होती है, तो ये भी किसकी वजह से होती है, ग्लाइकोसाइलेशन। लेकिन ग्लाइकोसाइलेशन है क्या चीज़, यही पीटीएम है, मतलब पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन। क्या मतलब इम्यूनो रेगुलेशन का? इम्यूनो रेगुलेशन का मतलब है जैसे कि डेवलपमेंट या सर्वाइवल या reactivity of the T cell, ठीक है। टी सेल का डेवलप होना, टी सेल का आपके पास सर्वाइव होना या टी सेल की रिएक्शन होना। टी सेल क्या है? टी सेल इंशाल्लाह मैं अगले वीडियो लेक्चर में टी सेल को भी तफसील से बयान करूंगा। टी सेल आपके पास ख़ास किस्म के टेस्ट सेल्स होते हैं जो कि हेल्प करते हैं दूसरे सेल्स को एक्टिवेट करने के लिए। जब दूसरे सेल एक्टिवेट हो जाते हैं तो वो एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने में अहम रोल अदा करता है, ठीक है। इसके अलावा दो protein lipid modification, protein में जब लिपिड के एडिशन होना, ये भी आपके पास एक पीटीएम है, ठीक है। ये क्या करता है? ये भी एक अहम रोल अदा करता है protein membrane interaction. Protein membrane के साथ इंटरेक्ट होना, ये किसकी वजह से? इसी लिपिडेशन की वजह से होती है, ठीक है। Protein ट्रिफिकिंग या एंजाइम एक्टिविटी, ये भी किसकी वजह से होती है? इसी पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन की वजह से होती है। इसके अलावा Acetylation in PTM will regulate protein protein interaction. जब एसिटाइलेशन होते हैं तो एक protein दूसरे protein के साथ इंटरेक्ट होते हैं, ठीक है, या protein के स्टेबिलिटी भी हो सकती है। इसके अलावा पीटीएम जो है वो क्या करता है? Help to utilize identical protein, एक जैसे protein को वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसके अलावा यानी सेल एक जैसे protein को इस्तेमाल करते हैं जिसकी वजह से सेल मुख्तलिफ़ किस्म के फंक्शन शो करता है, different cellular function in a different cell, ठीक है। इसके अलावा translocation of the protein across biological membrane, जब protein एक से दूसरे सेल में ट्रांसफ़र होते हैं जिसको हम ट्रांसलोकेशन कहते हैं, तो ये भी किसकी वजह से पॉसिबल है? इसी पीटीएम की वजह से पॉसिबल है, ठीक है। जब पीटीएम होती है protein में तो protein आसानी से एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफ़र होता है।
इसके अलावा हमारे पास है regulate activity, localization and interaction with other cellular molecule. जब सेलुलर मॉलिक्यूल यानी जैसे कि न्यूक्लिक एसिड, लिपिड, कोफैक्टर, ठीक है, इसके अलावा जितने भी सेलुलर मॉलिक्यूल्स हो गए जैसे कि न्यूक्लिक एसिड, लिपिड और कोफैक्टर्स, ये तमाम तर इसकी रेगुलेशन होना, इसका इंटरेक्शन एक दूसरे के साथ, ये रिएक्ट होना, ठीक है, ये भी किसकी वजह से पॉसिबल है? इसी पीटीएम की वजह से, मतलब पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन की वजह से। तो ये था आपके पास पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन का तफसीली लेक्चर। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और उम्मीद है आप लोगों को पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन आप लोगों के जहन में आ गया होगा। लेकिन अगर फिर भी आप लोगों के जहन में कोई सवाल है इस रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि उसको उसका जवाब दे सकूँ। तो तब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।